नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, मैं Poonam Rathod Vasudev school group YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा आठ, विषय हिंदी, लेक्चर नंबर दो, द्वितीय सत्र। तो मित्रों, हमने पेज नंबर फोर्टी सिक्स पर आपका चैप्टर जो आठवां है, हंसना मना है, वो देखा था, चुटकुले देखे थे हमने, एक से चार चुटकुले देखेंगे। तो आज हम आगे देखेंगे पेज नंबर फोर्टी सेवन पर, पाँच छः सात आठ और नौ तक। पूरे चैप्टर में नौ, कुल नौ चुटकुले हैं वो, तो हम आज पाँच से नौ तक के चुटकुले देखेंगे। चलो, तो चार चुटकुले तो हमने देखे थे। एक चूहा और हाथी वाला था, पीछा वो नौ नहाते नहीं है, वो दो लोगों का था। तीसरा था ग्राहक और दुकानदार का, और चौथा था चुन्नू का कि बारिश में मैं छात, बारिश होत, होती है, ज़्यादा बारिश होती है तो वहाँ क्या पाया जाता है, तो उसने कहा था छाता। वो चार चुटकुले हमने देखे थे, आज पांचवा चुटकुला देखेंगे। तीन दोस्त का है, चलो आपका बुक में ध्यान। तीन दोस्त आपस में गपशप कर रहे थे, आपस में गपशप बातें कर रहे हैं, आप जो क्लास में करते हैं ना वैसी। प्रश्न हुआ कि किसी दिन सोकर उठने पर हमको यह पता चले कि हम लखपति बन गए हैं, और उसको प्रश्न उस चार उस गपशप में एक प्रश्न आया कि हमें ऐसा पता चले तो कि हम जब सोकर उठे सुबह को तो हमें पता चले कि हम लखपति बन गए हैं, हम के तो हम क्या करेंगे, तो ही कि हम तीनों क्या करेंगे। तो एक ने कहा हम तो सीधे पेरिस जाएंगे और खूब मजे करेंगे, कि हम लखपति हो गए तो हम पेरिस घूमने के लिए जाएंगे और मौज मजा करेंगे। दूसरे ने कहा मैं किसी लाभप्रद कारोबार में रुपया लगाऊंगा। वो कहता है कि मैं ऐसा करूँगा, बचत करूँगा, लाभप्रद कारोबार कारोबार करूँगा और उसमें रुपया लगाऊंगा कि हमारा मेरा रुपया बढ़ सके। तीसरा बोला, तीसरा ने क्या कहा, मैं तो फिर सोने की कोशिश करूँगा और अब तब तक सोता रहूँगा जब तक करोड़पति न बन जाऊँ। देखो, तो इसने क्या कहा, लखपति बनने के बाद उसको अभी भी लालच आई और करोड़पति बनना है। तो वो क्या बोला कि मैं तो फिर से सो जाऊँगा और तब तक सोता रहूँगा जब तक मैं करोड़पति ना बन जाऊँ। तो हम भी ऐसा करते हैं ना, हमें थोड़ी वस्तु मिलती है तो हमें उसमें संतोष नहीं होता है, ज़्यादा ही ज़्यादा चाहिए। देखो, चलो मित्रों, तो छठा नंबर का चुटकुला देखते हैं। छः नंबर का यहाँ पे चित्र दिया गया है। भूत, वर्तमान और भविष्य से तुम क्या समझते हो? जी मेरे दादाजी भूत, मैं मेरे पिताजी वर्तमान और मैं उनका भविष्य हूँ। वो कहता है मेरे दादाजी भूत थे, मेरे पिताजी वर्तमान था और मैं उसका भविष्य हूँ। पेज नंबर फोर्टी एट पर देखो।
सातवां चुटकुला प्रश्न, रेल किराया इतना अधिक बढ़ जाने पर भी यात्रिकों की संख्या में वृद्धि हो रही है कि रेल का किराया, ट्रेन ट्रेन का किराया किराया यानी कि भाड़ा है, किराया इतना, टिकट उसकी बढ़ जाने पर भी यात्रिकों की संख्या में वृद्धि हो रही है। इसका कारण बताइए कि यात्रिकों की संख्या में इसमें यात्रा करने वाले लोगों की वृद्धि हो रही है, यानी कि बढ़ रहे हैं, भाड़ा अधिक है, बराबर, किराया टिकट अधिक है फिर भी। तो उसका उत्तर क्या है? इसका कारण यह है कि हर एक आदमी यही सोचता है कि अगले साल किराया और बढ़ जाएगा, इसलिए अभी यात्रा कर ली जाए। <laughs> इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक आदमी ऐसा सोचता होगा कि अगले साल दूस, दूसरे साल किराया इससे भी ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो क्यों ना इस साल ही हम यात्रा कर लें। आगे देखिए चुटकुला आठवां, शिक्षक ने सभी छात्रों को घास खाती हुई गाय का चित्र बनाने को कहा। एक शिक्षक थे, उसने सभी छात्रों छात्रों यानी कि विद्यार्थियों, आप जो है वो घास खाती हुई गाय का चित्र बनाने को कहा, घास खाती हुई गाय का। सभी छात्र चित्र बना रहे, सभी छात्र अपने अपने काम में लग गए। कल्पेश ने अपना पन्ना कोरा छोड़ दिया। कल्पेश अंदर जो था वो उसने अपना पेज, अपना पन्ना कोरा छोड़ दिया, उसने नहीं दोरा। शिक्षक, क्योंकि उससे उसको चित्र दौड़ना आता ही नहीं था, चित्र बनाना आता ही नहीं था कल्पेश को, तो उसने क्या बहाना बता दिया, चलो ये देखते हैं। शिक्षक, कल्पेश इस चित्र में घास कहाँ है? क्या शिक्षक उसे पूछते हैं कि इस चित्र में घास कहाँ है? कल्पेश, घास को तो गाय खा गई। क्या कहता है कि घास को तो गाय खा गई, कि आपने बोला है कि घास खाती हुई गाय का चित्र बनाना है, तो घास को तो गाय खा गई। तो शिक्षक ने फिर पूछा, अच्छा तो गाय कहाँ है? तो शिक्षक ने कहा कि तो बताओ गाय कहाँ है, घास चलो गाय खा गई तो गाय तो होनी चाहिए ना, गाय कहाँ है? कल्पेश, वह तो घास खाकर चली गई। देखो यहाँ पे कहा ना, कैसा बहाना बताया, उसे चित्र बनाना नहीं आता था इसलिए उसने बहाना बताया कि वह तो घास खाकर चली गई। आप भी कभी कभार जब होमवर्क नहीं लाते हैं तो अच्छे अच्छे बहाने बनाते हैं ना, इस, इसी, इसी तरह कल्पेश ने भी बहाना बताया। चलो नौवा चुटकुला देखते हैं। चुन्नू था एक, और वो मम्मी से वो कहता था अपने फ्रेंड से, मम्मी से ज़्यादा मुझे पापा का चाटा पसंद है। तो उसने पूछा क्यों? तीन चित्र दिए गए हैं आप लोगों को, देखो चुन्नू है पहले में और दूसरे में वो अपने मित्र से कह रहा है कि मम्मी से ज़्यादा मुझे पापा का चाटा पसंद है। चाटा तमाचा मारते हैं ना वो वो पसंद है। तो उसका फ्रेंड बोला, क्यों ऐसा क्यों है कि तमाचा तो किसी को अच्छा नहीं लगा, लगता है तो तुझको मम्मी का चाटा नहीं पसंद और पापा का क्यों पसंद है? तो उसने यह कारण बताया, क्योंकि पापा प्रति चाटा पाँच रुपये देते हैं। पापा मुझे चाटा मारने पर मुझे पाँच रुपये <laughs> देते हैं। तो उसको ये लालच है यहाँ पे पाँच रुपये मिलने की, इसलिए वो और मम्मी कुछ नहीं देती है, इसलिए पापा का चाटा उसे अच्छा लगता है। तो ये कारण उसने बताया। तो चलो मित्रों, ये सब चुटकुले में आपको मज़ा आया ना? तो आप हमारा चैप्टर यह नौवा सॉरी आठवां चैप्टर हंसना मना है वो पूरा होता है। सब चुटकुले हमने देख लिए। तो आज आपको होमवर्क में उसका अभ्यास और स्वाध्याय लिखना है और एक से पचास तक की गिनती होमवर्क में लिखनी है रफ नोट में। तो आप लोग ये होमवर्क अच्छे तरीके से लिखना। आगे के लेक्चर में हम दूसरा चैप्टर देखेंगे, फिर मिलेंगे आगे के लेक्चर में। अस्तु, जय हिंद।